Hello everyone Riya Kayasth this side so आज हम बात करने वाले हैं Oriflame के फेमिना सैनिटरी पैड की। मार्केट में इतने सारे पैड्स अवेलेबल है तो Oriflame का ही सैनिटरी पैड क्यों? इसमें क्या प्लस पॉइंट है, चलिए जानते हैं। Oriflame का सैनिटरी पैड जो है वो बायोडिग्रेडेबल फॉर्म से बनाया है और इसमें माइक्रोप्लास्टिक यूज किया गया नहीं है। अभी प्लास्टिक की बात करें तो आप सभी को पता है कि प्लास्टिक हमारे नेचर के लिए और एनिमल्स के लिए काफी ज्यादा हार्मफुल है और हमारा जो गार्बेज है वो ओपन प्लेस में जाता है और वहां पे हमारे जो प्राणी है वो जाते हैं और कई टाइम पे फूड ढूंढने की राह में वो प्लास्टिक भी खा लेते हैं, जो कि उनके लिए बहुत ज्यादा खतरनाक है। सो ये बायोडिग्रेडेबल फॉर्म होने के वजह से within a six to seven month में इसकी मिट्टी हो जाती है। प्लस इसमें दो साइजेस अवेलेबल है, लार्ज और एक्स्ट्रा लार्ज, और ये जेल टेक्नोलॉजी से बनाया है और इसमें ओनियन चिप फॉर्मूला यूज किया है। ओनियन चिप फॉर्मूला क्या है, तो इससे आपको फंगल इन्फेक्शन, बैक्टीरिया का जो प्रॉब्लम है वो नहीं होता। इससे हमारा जो है हमें सेफली फील होता है, क्योंकि आप सभी को पता होगा कि जब हमारे पीरियड्स होते हैं तब हमारा ब्लड काफी ज्यादा हल्का होता है और हमारी इम्यूनिटी पावर काफी ज्यादा वीक होती है, जिससे हमें जल्द ही कोई भी इन्फेक्शन होने का डर होता है। इसी के अलावा इसमें डबल एब्जॉर्प्शन पावर है, यानी कि आप इसे लेकर किसी भी तरीके का एंजॉय कर सकते हो, यानी आपको कोई भी लीकेज का डर नहीं रहने वाला। इवन जो ब्लड एब्जॉर्ब इसमें होने वाला है जेल टेक्नोलॉजी के वजह से ये तुरंत ही जेल में कन्वर्ट हो जाने वाला है, यानी ओनली ब्लड यहाँ पर रहने वाला नहीं है। सॉफ्ट टेक्सचर है और जो उसका सरफेस जो है एकदम सॉफ्टली बनाया गया है और एकदम थीन है, यानी इतना पतला है कि अगर आप वेयर करते हो तो इवन आपकी जीन्स हो या आप कोई भी वेस्टर्न वेयर कर रहे हो तो आपको कंफर्टेबल फील होगा, आपको फील ही नहीं होगा कि कुछ आपने यूज किया है। सो, इतनी बेस्ट टेक्नोलॉजी से हमारा Oriflame का सैनिटरी पैड बनाया गया है। तो आप सभी को मैं यही रिक्वेस्ट करूंगी कि एक बार आप जरूर ट्राई कीजिए। जैसे कि मैंने मेरा ब्रांड चेंज किया और Oriflame का यूज कर कर देखा और जो भी मुझे इन्फेक्शंस थी, एलर्जी प्रॉब्लम थी और जो मुझे लगता था ना नहीं यार पीरियड्स बोलने के बाद मुझे टेंशन आ जाती थी, लीकेज प्रॉब्लम, एलर्जी, सारी चीजें, तो जब से मैं ये यूज करना मैंने स्टार्ट किया है सो ये सारे प्रॉब्लम्स छू हो गए हैं और मैं इवन इसको यूज कर कर मैं मीटिंग भी जा सकती हूँ और बाहर में ट्रैवल भी कर सकती हूँ विदाउट एनी टेंशन। सो आप भी जरूर ट्राई कीजिए और आपका एक्सपीरियंस मेरे साथ जरूर शेयर कीजिए। Thank you so much.